सारे बिरौल नगर पंचायत के लोगों को मैं सबसे पहले सादर नमन करता हूँ। अपने यार दोस्तों को प्यार भरा एक मैसेज देना चाहता हूँ कि जिन्होंने मुझे सब दिन चाहा है। मैं पंद्रह वर्षों से अफजला पंचायत आज पहली बार बिरौल नगर पंचायत हुआ है, लेकिन इस अफजला पंचायत में पंद्रह वर्षों से मेहनत करता आया हूँ और इलेक्शन लड़ता आया हूँ और जनता का प्यार मुझे हमेशा मिला है। कल के डेट में रंजित भगत वोटर नहीं था, लेकिन यहाँ की जनता ने हमेशा हज़ारों हज़ार की संख्या में वोट दिया है। महादेव का कृपा नहीं हो रहा था, जिसकी वजह से मैं कुछ वोटों से हार जाता था। इस बार रंजित भगत खुद वोटर है, पूरा गांव आज उसका वोटर है और उसके माध्यम से आज मैं एक सशक्त भूमिका में हूँ। और अगर इस पर चाहा और आप लोगों का प्यार मिला तो मैं आपको, मुझे आपका सेवा करने का मौका मिलेगा।
सबसे पहले आप अपना परिचय दीजिए और आपने किस पद पे जो है नामांकन करवाए हैं, इसका जो है डिटेल।
मेरा नाम रंजित भगत है, घर बलिया पड़ता है, लेकिन सारा बिजनेस सब कुछ सारा ऐसे सुपौल बाज़ार में है। और मैं बिरौल नगर पंचायत का ही निवासी हूँ और मैं इस बार मुख्य पार्षद के पद से नॉमिनेशन किया है। और सारे बिरौल नगर पंचायत के लोगों को मैं सबसे पहले सादर नमन करता हूँ। अपने यार दोस्तों को प्यार भरा एक मैसेज देना चाहता हूँ कि जिन्होंने मुझे सब दिन चाहा है। मैं पंद्रह वर्षों से अफजला पंचायत आज पहली बार बिरौल नगर पंचायत हुआ है, लेकिन इस अफजला पंचायत में पंद्रह वर्षों से मेहनत करता आया हूँ और इलेक्शन लड़ता आया हूँ और जनता का प्यार मुझे हमेशा मिला है। कल के डेट में रंजित भगत वोटर नहीं था, लेकिन यहाँ की जनता ने हमेशा हज़ारों हज़ार की संख्या में वोट दिया है। महादेव का कृपा नहीं हो रहा था, जिसकी वजह से मैं कुछ वोटों से हार जाता था। इस बार रंजित भगत खुद वोटर है, पूरा गांव आज उसका वोटर है और उसके माध्यम से आज मैं एक सशक्त भूमिका में हूँ। और अगर इस पर चाहा और आप लोगों का प्यार मिला तो मैं आपको, मुझे आपका सेवा करने का मौका मिलेगा।
जनता आपको किस उम्मीद से चुने और वोट दे, आप जीतने के बाद क्या-क्या जनता के लिए कीजिएगा?
सबसे पहले बात तो यहाँ की जनता जो जो भी हैं वो तो मैंने पहले ही प्रणाम नमन कर लिया। यहाँ के ज, यहाँ के जनता को आज तक कोई भी चीज़ या आज तक जो भी सरकार की ओर से कुछ भी अगर मतलब आया है वो सौ समय उनको नहीं पहुँचा है। अगर पहुँचता भी है तो उसके लिए पैसे पहले पैसा का डिमांड होता है, उसके बाद ही जनता को मिलता है। क्योंकि नेता का पहला काम होता है कि नेतागिरी करना, और मान के जीतने के बाद पहले होता है कि पहले खूब पैसा कमाओ, पहले खूब खिलाओ, खूब कमाओ, यही एक रणनीति होती है। लेकिन रंजित भगत बिजनेसमैन है और अपने बदौलत अपना कमाता है। और आज जो ये मुख्य पार्षद अगर मुझे जनता के द्वारा बनाया जाता है तो वो इस तो ये विश्वास रखे कि सरकार के द्वारा जो भी चीज़ आएगा, फ्री ऑफ योजना आएगा, वो भ्रष्टाचार मुक्त होगा। कहीं किसी को कुछ नहीं देना हो। इस लड़ाई में अगर जनता हमारे साथ रहेगा तो जो भी आवंटन होगा सौ समय उनको मिल जाएगा।